कंतारा मूवी 2022 में ये फिल्म रिलीज हुई थी और हाल ही में इस फिल्म को नैशनल अवार्ड से सम्माने किया गया चारो तरफ परशंसा हो रही थी तारीफ हो रही थी इस फिल्म के एक्टर और डिरेक्टर रिशब शेटी की लेकिन अचानक से कुछ ऐसा हुआ रिशब शेटी ने एक ऐसा बयान दे दिया कि जो लोग कल तक रिशब शेटी के काम की तारीफ कर रहे थे वही लोग भर भर के गालिया दे रहे हैं अब तो ऐसा लग रहा है कि रिशप शेटी ने जो ये रायता फैलाया है उसे साफ कर पाना खुद रिशप शेटी के लिए मुश्किल हो गया है मुश्किले खड़ी हो गई है रिशप शेटी के लिए आपको बता दे कि रिशब शेटी ने बॉलिवूड वालों पर निशाना सा था और उन्होंने एक इंटर्वू में कहा कि बॉलिवूड में जो फिल्में बनती हैं वो देश की छवी को नेगेटिव तरीके से रिप्रेसेंट करती हैं गलत चीजों को दिखाये जाता है और जब वो इंटर्नेशनल लेवल पर फिल्में जाती हैं तो लोगों के जहन में वही नेगेटिविटी भर जाती है हमारे देश को लेकर रिश्व खेटि का ये कहना था और उनके इस कहते ही फैंस की भरमार लग गई उनको ट्रॉल करने के लिए जो लोग तारीव कर रहे थे कल तक वही लोग väर भर के नसीखत दे रहे हैं भर भर के गालियां दे रहे हैं और भर के उनकी आलोचना कर रहे हैं कहा जा रहा है कि बॉलिवूड से जलते हैं, शायद इसी लिए इस तरह की बाते कर रहे हैं, क्योंकि बॉलिवूड अपने आप में बहुत बड़ी इंडस्टी है, एक से बढ़कर एक मास्टर पीस इस इंडस्टी ने दी है, आज भले ही बॉलिवूड के हालत थोड़ी सी ख नहीं है, बॉलिवूड बॉलिवूड है और आज की साउथ की फिल्मों से कहीं जादा बड़ी फिल्में बॉलिवूड की होती है, अगर दिन खराब चल रहे हैं, तो दिन अच्छे भी चलेंगे, लेकिन कोई भी बॉलिवूड को कुछ कह जाए, ये बरदास्त नहीं हो र बॉलिवूड के लिए इतना नफरत भरा हुआ है, रिशब शेटी को यहां तक कहा गया है, कि ये हिपोक्रेट है और डवल स्टेंडर्ड अपनाया हुआ है, दर असल कुछ फैंस ने तो कंतारा मूवी के ही दो सीन को लेकर ट्रोल करना शुरू कर दिया, रिशब शेटी को अगर आप सबने फिल्म देखी होगी, तो याद होगा कि उस फिल्म में कंतारा फिल्म के एक्टर इशब शेटी जो है अपनी को एक्टर को नहाते हुए दिखाया गया है, एक सीन है फिल्म में, दूसरा सीन जिसमें को एक्टर की कमर को चुकोटी काटते हुए दिखाया ग कमर पर चुटकी काटना और बॉलिवूड पर हमला पर्मनेंट है कुछ फैंस तो ये भी कह रहे हैं कि नैशनल अबॉर्ड मिल गया है इसलिए घमंड हो रहा है लेकिन ये घमंड जादा दिनों तक चलेगा नहीं और जल्द ही चूर चूर हो जाएगा जल्द ही बॉलिवूड वालों के पैर पकरते नजर आएंगे रिशब शेटी जल्द ही बॉलिवूड वालों के साथ फिल्में बनाने की कोशिशों में लग जाएंगे रिशब शेटी क्योंकि असल मकसद तो बॉलिवूड को बदनाम करके एंट्री करना है तो आप सब कमेंट करके जरूर बताईएगा रिशब शेटी ने जो वयान दिया है क्या लगता है वाकई में बॉलिवूर्ड नेगटिव चीजों को दिखाता है या रिशब शेटी का या वयान जो है उससरा सरकलत है कमेंट करके बताईएगा आप सब कमेंट बॉक्स में कमे करिएगा ताकि हमें भी पता चल सके कि आप सब की राई क्या है